Hello friends, welcome to Nutrisho Classes. आज हम Magic Water Activity करने वाले हैं. Right, Magic Water Activity. बच्चों को पानी से खेलना बहुत पसंद होता है. तो हमारी आज की अक्टिविटी सभी बच्चे बहुत एंजॉई करेंगे. घर का समान यूज करके और घर पे ही इस एक्टिविटी को प्रफॉर्म कर सकते हैं. आपको समान चाहिए सिर्फ एक प्लेट चाहिए या फिर सिल्वर फॉयल पेपर. और साथ में चाहिए पानी और वाइट बॉर्ड मारकर. सिर्फ इतने समान से आप कोई भी शेप हम बनाएंगे और उस शेप को पानी में तैरता हुआ दिखाएंगे और बच्चे देखना किस तरह से इंजॉई करते हैं. चलिए स्टार्ट करते हैं. चलिए बड़े ध्यान से देखिए. सबसे पहले व्यट बोर्ड मारकर है हमारे पास. इसके साथ हमने पानी है, वाटर, प्लेट और हमने अपने पास स्ट्रॉले रखिये. और चलिए स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले व्यट बोर्ड मारकर के साथ कोई भी शेप आप प्लेट मे बनाएंगे. यह देखिए यह बचे शेप बना रहे हैं, एक शेप बनाई है, एक और शेप, कोई भी शेप अपने इच्छा से बना सकते हैं, प्लेट में शेप बना के, इसके बाद हमें इस प्लेट में पानी डालना है, यह देखिए, पानी साइड से डालना शुरू करना है, और इस पानी को प्लेट में फैलने देना है जैसे ही ये पानी प्लेट के अंदर फैलना जाएगा पूरी प्लेट अराम से बरिये और जब ये पानी बिल्कुल ये हमने जो शेप बनाई है वहां तक पहुंचेगा तो देखिए आपको इफैक्ट नजर आएगा ये देखिए एक शेप चलनी शुरू हो गई है और दूसरी शेप भी देखिए हर्ट भी अब पानी में उपर उठ गया है इसके बाद बच्चे इस तरह की शेप में कैसे प्लेट कर सकते हैं स्ट्रो के साथ यह देखिए किस तरह से पानी में यह पिकचर्ज फ्लॉट कर रही हैं सिरफ यही शेप नहीं कोई भी शेप यह देखिए कुछ और शेप समने बनाई हैं यह दिखिए किस तरह से बच्चे इन शेप के साथ खेल सकते हैं बड़े ध्यान से देखिए देखिए इसलवर फॉयल पेपर भी अगर लेंगे तो भी सेम एफेक्ट आएगा जिस तरह से भी आपको ठीक लगे आप उस तरह से यूज कर सकते हैं यह देखिए सेम एक्टिविटी हमने सेलवर फॉयल पे भी करी और यह देखिए शेप्स जो ह जब आप डाइग्राम बनाएंगे पानी डालने के बाद कुछ टाइम लगता है कई बार इसको उपर उठने में जरूरत पढ़ने में कई बार स्टो यूज करके भी इसको उपर उठाया जाता है लेकिन बहुत अच्छे से यह एक्टिविटी सिलोर फॉयल पे भी की जा सक अच्छे से यह एक्टिविटी पसंद आई होगी और अगर आपको आज की एक्टिविटी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेर जुरूर करें थैंक्यू सो मच